जय हिंद दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूं कि Sahukari Licence कैसे आप ले सकते हैं। मैंने पिछले वीडियो में, जो पिछला वीडियो बनाया था कुछ दिनों पहले, उसमें मैंने वादा किया था लोगों से कि इस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि ब्याज पर जो पैसा लगाते हैं लोग, ब्याज पर जो लेन देन करते हैं, उसके लिए जो लाइसेंस बनता है, जो लीगल रूप से किसी को ब्याज पर पैसे दे और परसेंटेज उस हिसाब से ले, कोई दिक्कत ना हो, कभी कोई कानूनी अड़चन ना आए, तो इसके लिए लाइसेंस कैसे मिलता है, क्या प्रक्रिया है, किस तरीके से ले सकते हैं, ये सारा चीज़ बताऊंगा आपको पूरे वीडियो में। लाइसेंस लेने की प्रक्रिया तो बताऊंगा ही, लेकिन लाइसेंस लेने के बाद किस तरह आप ब्याज पे पैसा लगाएंगे और किसको देना है, किसको नहीं देना है, क्या देने वालों से लेना है, क्या नहीं लेना है, सारी चीज़ बताऊंगा। ये पूरे वीडियो में आपको बने रहना है। पूरे वीडियो में आप एक एक पहलू के देखेंगे तभी सारी बातें समझ में आएगी और पूरा प्रक्रिया आपको बता दूंगा, ऐसी बातें बता दूंगा, ऐसे सारा नियम बता दूंगा कि आप इस बिजनेस को आराम से कर सकते हैं। पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, अगर कम पूंजी भी आपके पास है तो उससे ही स्टार्ट करके आप तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, लाखों रुपया महीना आप कमा सकते हैं। तो किसको देना है, किसको नहीं देना है, ये सारा चीज़, सारा सिस्टम बता दूंगा आपको। तो पूरा वीडियो देखिए, पूरे वीडियो में बने रहिए। और हर बार की तरह फिर से रिक्वेस्ट आपको कर रहा हूँ, हर बार की तरह इस बार भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप तो जानते ही होंगे, जान ही गए होंगे मैं रिक्वेस्ट किस लिए करता हूँ, सिर्फ लाइक के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ। जो वीडियो आप देख रहे हैं इसके नीचे जो लाइक बटन है वो दबा के प्रेस करके प्लीज़ लाइक कर दे। आप लाइक करते रहेंगे, मैं इसी तरह नई नई वीडियो लाता रहूँगा, अच्छे अच्छे टॉपिक पर वीडियो लाता रहूँगा, क्योंकि आप वीडियो पसंद करते हैं तभी मैं नई वीडियो बनाता हूँ। तो आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन ग्यारह, मतलब धारा ग्यारह में बताया गया है कि ब्याज पर पैसे का लेन देन आप कर सकते हैं। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन ग्यारह के तहत तो आप Bina License Ke भी लेन देन कर सकते हैं, लेकिन इसका एक लिमिट है। पार्टिकुलर किसी व्यक्ति को पार्टिकुलर किसी व्यक्ति को आप ब्याज पे पैसे दे सकते हैं और एक दो आदमी का चार आदमी, जैसे दोस्त हो गया, रिश्तेदार हो गया, कोई जानने वाले हो गए, उसको दे रहे हैं तो इसके लिए लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है। लेकिन बिजनेस आपको करना है, आपको धंधा करना है, आपको इससे कमाना है, आपको इसको करियर बनाना है, रोजगार बनाना है, तो उसके लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा। अब लाइसेंस जब लेंगे तो लाइसेंस लेंगे, पहले तो आपको ये बताता हूँ कि लाइसेंस लेंगे तो इसमें परसेंटेज की क्या व्यवस्था, किस तरह से लोगों से परसेंट लेंगे, कितना परसेंट पे ब्याज पे पैसे देंगे। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इसमें परसेंटेज की कोई तय सीमा नहीं है, इसमें परसेंटेज की कोई तय सीमा नहीं है। आप अपने मन माफिक ले सकते हैं परसेंटेज, लेकिन उस हिसाब से भी नहीं लेना है जो आरबीआई के गाइडलाइन के ऊपर हो। हालांकि आरबीआई का गाइडलाइन इसमें काम नहीं करता है, आरबीआई का इसमें कोई लोचा नहीं है, लेकिन आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का कि किसी से नाजायज़ आप नहीं ले। जैसे कि आप देखते होंगे गांव में अक्सर, गांव में हो या शहर में हो, जो Sahukari Licence लेके काम करते हैं वो पाँच परसेंट दस परसेंट तक भी ले लेते हैं। मंथली, सालाना की बात नहीं कर रहा हूँ, मंथली पाँच परसेंट दस परसेंट मतलब सालाना साठ परसेंट से लेकर एक सौ बीस परसेंट तक हो जाता है। लेकिन इसमें कोई भी बंधन नहीं होता है, कोई भी आपत्ति नहीं होता है, इस पर कोई भी एक्शन नहीं होता है कभी भी। क्यों? क्योंकि Sahukari Licence का मतलब ही होता है कि इमरजेंसी में किसी को पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो वह साहूकार के पास जाता है, जो पैसे लगाते हैं उनके पास जाता है और इमरजेंसी में उसी समय वो पैसा उपलब्ध कराते हैं। आप समझ रहे हैं कि ज़रूरत पे पैसा उपलब्ध कराते हैं, इसीलिए परसेंटेज भी अपने हिसाब से लेते हैं। तो ये थोड़ा मर्यादा आपको रखना पड़ेगा, आपको ध्यान इस चीज़ को रखना पड़ेगा कि आरबीआई के गाइडलाइन को ना तोड़े। लेकिन ये नॉर्मल है, महीने का पाँच परसेंट से लेकर दस परसेंट तो नॉर्मल लोग लेते हैं। अगर आप ज़्यादा बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं, ज़्यादा पैसे कोई ले रहा है, तो आप दो परसेंट पे भी दे सकते हैं, तीन परसेंट पे भी दे सकते हैं, चार परसेंट मंथली पर भी दे सकते हैं। वो ज़रूरत के हिसाब से होता है किससे कितना लेना है। अब आपको बता दूं कि किसको नहीं देना है, किसको पैसा नहीं देना है। आप Sahukari Licence लेंगे तो किसको नहीं देना है, किसको नहीं देना है वो बता देता हूँ आपको। पहले तो आपको पहले तो आपको गैर कानूनी जो काम करते हैं, जो गैर कानूनी काम करते हैं, जैसे कि शराब का अवैध कारोबार करते हैं, कोई व्यक्ति शराब बेचता है, शराब का काम करता है, नशा का काम करता है, कोई नशा का चीज़ बेचता है, स्मैक बेचता है, गांजा बेचता है, उन लोगों को आपको पैसा नहीं देना है। पता है क्यों नहीं देना है? क्योंकि वो गैर कानूनी चीज़ है। जैसे कि शराब का ठेका होता है जो सरकार की तरफ से लाइसेंसी होता है, वहाँ तो शराब बिकता ही है, लेकिन बहुत लोग आप देखेंगे कि गांव में लाकर भी बेचते हैं, अपने मोहल्ले में लाकर बेचते हैं, अपना कॉलोनियों में लाकर बेचते हैं, तो वो गैर कानूनी होता है। ऐसे लोगों को आप अगर लाखों रुपया इन्वेस्ट उसमें कर देते हैं, कभी छापा पड़ता है, वो पकड़ा जाता है, आपका नाम आ जाता है कि आप फाइनेंसर है, तो आपको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। आपका लाइसेंस तो रद्द होगा ही, साथ ही साथ आप जेल भी जा सकते हैं। तो आपको जानकारी के लिए बता दूं कि भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन तेईस में, मतलब अठारह सौ बहत्तर के सेक्शन तेईस में ये साफ-साफ लिखा गया है कि आप किसी गैर कानूनी काम करने वाले को पैसा नहीं दे सकते। कोई हथियार का व्यापार हो, नशे के व्यापार करता हो, या फिर कोई गलत गैर कानूनी काम करता हो, उस तरह के लोगों को आपको पैसा नहीं देना है। और इसके अलावा किन किन लोगों को भी नहीं देना है, तो आपको बता रहा हूँ कि जैसे कि मानसिक रूप से बीमार, कोई व्यक्ति मानसिक रूप से बीमार है, मतलब कि विक्षिप्त है, उसका दिमाग काम नहीं कर रहा है, मंदबुद्धि है, आप उसे पैसा दे देंगे और एग्रीमेंट भी बनवा लेंगे तो कल होके उसका घर वाला ये साबित कर देगा कि ये मानसिक रूप से बीमार है, क्योंकि डॉक्टर का सर्टिफिकेट लेके ये साबित कर देगा कि मानसिक रूप से बीमार है, फिर पैसा वापसी में आपको दिक्कत आएगी, पैसा वो नहीं देगा। दूसरा, दूसरा जो नाबालिग है, आप समझ रहे हैं, अट्ठारह वर्ष से कम उम्र का जो व्यक्ति है उसको आपको पैसा नहीं देना है। अगर उसे पैसा आप देते हैं तो वो पैसा शून्य माना जाता है। भले ही कितना भी तगड़ा एग्रीमेंट बना ले, आप चेक उससे ले ले, ब्लैंक चेक, कुछ काम नहीं करेगा, सब शून्य माना जाएगा, कुछ काम नहीं आएगा, कोर्ट में कोई भी बैलेंस नहीं होगा, क्योंकि नाबालिग को पैसा देना गैर कानूनी है। बैंक जब नहीं देती है तो आप कैसे दे सकते हैं। तीसरा आपको बताने जा रहा हूँ, तीसरी यह है कि नशेरी, नशेरी, नशेरी समझते हैं, शराब पीने वाला, दारू पीने वाला, स्मैक पीने वाला, गांजा पीने वाला, किसी भी प्रकार का नशा करता हो और नशेरी हो, मतलब वो रोज़ रोज़ नशा करता हो और समाज उसको जानता है कि ये नशेरी व्यक्ति है, गजेरी व्यक्ति है, शराबी व्यक्ति है, और वैसे लोगों को आप पैसा दे देते हैं, वैसे लोगों को आप पैसा दे देते हैं तो कल होके कल होके उसका घर वाला ये भी कहेगा कि नशे के हालात में आपने उसे पैसा दिया और उसी में आपने एग्रीमेंट साइन करा लिया या किसी पेपर पर साइन करा लिया या उसे चेक ले लिया या फिर कोई सामान ले लिया और उसका फ़ायदा आपने उठाया, उसको पैसा आपने दिया ही नहीं, या फिर आपने दो हज़ार दिया, आप दस हज़ार बता रहे हैं, पचास हज़ार बता रहे हैं, कुछ भी आरोप आप पर लगाया जा सकता है। तो इन लोगों को नहीं देना है। एक बार और रिपीट करता हूँ आपको कि गैर कानूनी काम करने वालों को आपको पैसा नहीं देना है, मानसिक बीमार को पैसा नहीं देना है, नाबालिग को नहीं देना है, नशेरी को नहीं देना है। इतने लोगों को आपको पैसा किसी भी हालात में नहीं देना है। अगर सही से आप धंधा करना चाहते हैं, बिना विवाद का बिजनेस करना चाहते हैं, तो इन लोगों को नहीं देना है आपको। अब आप पूछेंगे देना किसको है, तो देना है उस व्यक्ति को देना है जो गांव समाज में नॉर्मल व्यक्ति होता है। अब कोई ज़रूरत पर पैसा ले रहा है, जैसे किसी को बिजनेस करना है, कोई राशन दुकान कर रहा है, किसी प्रकार के खेती के लिए ले रहा है वो, या फिर कोई ज़रूरत पर ले रहा है, कोई अपनी लड़की के शादी के लिए ले रहा है, कोई अपना लड़का का शादी के लिए ले रहा है, कोई घर बनाने के लिए ले रहा है, या फिर कोई किसी भी मजबूरी में किसी परिस्थिति में ले रहा है, तो उन लोगों को आपको देना है। ऐसे नॉर्मल लोगों को किसी को भी आप दे सकते हैं। गांव समाज में ऐसे ज़्यादातर 70 से 80% लोग ऐसे ही होते हैं, अच्छे आदमी होते हैं। उसमें से 10-15 मैक्सिमम 20% तक लोग ही ऐसे होते हैं जो विवादित होते हैं या विवाद कर सकते हैं, या फिर नशेरी होते हैं, मानसिक रूप से बीमार होते हैं, कुछ भी हो, इन 20% में ही आता है बाकी लोग, या विवादित लोग होते हैं। लेकिन बाकी 80% लोग हर जगह नॉर्मल ही होते हैं, उसको आप आराम से दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब आप पूछेंगे उससे लेंगे क्या सिक्योरिटी के तौर पर, तो Sahukari Licence में ये है कि Sahukari Licence में सिक्योरिटी के तौर पर उससे आपको क्या लेना है, जैसे कि आप गोल्ड ले सकते हैं, तो सिक्योरिटी के तौर पर आप गोल्ड रख सकते हैं। गोल्ड मतलब सोना उससे ले सकते हैं। कोई भी गहना है, जेवर है, किसी प्रकार का उसके पास गोल्ड है, वो आप सिक्योरिटी के तौर पर रख सकते हैं। जैसे उससे लिए सिक्योरिटी के तौर पर, और जितना का सोना है उसका 90% या फिर 100% भी आप पैसा उसे दे सकते हैं, क्योंकि इंटरेस्ट तो आता रहेगा हर महीने, आपके पास सामान सिक्योरिटी के तौर पर रहेगा। दूसरा क्या है, उससे ब्लैंक चेक ले सकते हैं, सादा चेक उससे ले सकते हैं, सिग्नेचर करा के उसमें पैसा भरवा लें आप। जितना आप पैसा दे रहे हैं उसका डबल भी भरवा सकते हैं या फिर बराबर भी पैसा भरवा सकते हैं। डेट उस पर ना डालें। जब वो पैसा देने में आनाकानी करता है, कोई दिक्कत करता है, तो आपके पास तो लाइसेंस है, लाइसेंस के आधार पर क्लेम कर सकता है, वो ब्याज भी देगा और डबल पैसा भी आपको रिकवरी कराएगा कोर्ट, क्योंकि लाइसेंस वाले का एकदम लीगल काम होता है। इसमें ऐसे ज़्यादातर तो पैसा डूबता नहीं है, इस बिजनेस में ज़्यादातर पैसा डूबता नहीं है, क्योंकि गांव समाज में ज़्यादातर जानने वाले लोग ही लेते हैं। या तो आपके जानने वाले गांव समाज के लोग हैं, या रिश्तेदार में कोई है, दोस्त है कोई, या फिर किसी के रेफरेंस से ही कोई किसी को पैसा देता है, तो इसमें डूबने के चांसेस बहुत कम होते हैं। मतलब कि आप लाखों में कारोबार कर रहे हैं, 10 लाख 20 लाख में कारोबार कर रहे हैं, तो उसमें से एक दो व्यक्ति ही होगा जो 20-30 हज़ार रुपया लेकर आपसे दिक्कत करेगा। लेकिन ज़्यादातर लोग इसमें बेईमानी नहीं करते हैं। जो पैसा लेते हैं वो इस डर से देते हैं, इसलिए देते हैं कि फिर कभी ज़रूरत पड़ेगा तो मुझे पैसा मिल जाएगा वहाँ से। अगर मैंने दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये के लिए उनको वापस नहीं किया तो वो पैसा मुझे कभी नहीं देंगे, ज़रूरत पर मुझे काम नहीं आएंगे। तो इस बिजनेस के लिए कोई ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता नहीं होती है।
ये बिजनेस जो कर रहे हैं इसमें ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता नहीं है। मैंने आपको बताया कि आप पचास हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं, मिनिमम ये बता रहा हूँ, पचास हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि पचास हज़ार मेरे पास है तो दो तीन लोगों के दे दिए, दो लोग को देना है तो पच्चीस पच्चीस हज़ार देकर स्टार्ट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा लोगों को देना है तो दस दस हज़ार रुपया देकर स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन ये मिनिमम है, छोटा आपका होगा, मज़ा नहीं आएगा इसमें। लेकिन एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख आपके पास है तो आसानी से आप मार्केट में रनिंग कर सकते हैं, अच्छी कमाई कर सकते हैं। और बहुत लोग बहुत लोग अपने देश में कर रहे हैं, लीगल रूप से कर रहे हैं, लाइसेंस लेकर कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। आप अपना व्यवहार नरम रखेंगे, अच्छा रखेंगे, लोगों के साथ अच्छा व्यवहार रखेंगे। हाँ, कोई गलत करता है आपके साथ, कोई पैसा डुबाने की कोशिश करता है, कोई आपके साथ बदतमीजी करता है या फिर कुछ करता है, तो उसके एक्शन के लिए आपके पास लाइसेंस है। ये सबसे बड़ा चीज़ होता है लाइसेंस। इसके आधार पर आप किसी भी प्रकार से रिकवरी के लिए क्लेम कर सकते हैं। अगर पैसा लेकर वो नहीं दे रहा है, आप एग्रीमेंट कराए हुए हैं, उसे चेक लिए हुए हैं, आपके पास लाइसेंस है, तो आप उसका रिकवरी के लिए उसके घर पर भी जा सकते हैं। कुछ ना कुछ आप मॉर्गेज के तौर पर उससे ज़रूर लेंगे। या तो आप गोल्ड ले रहे हैं या फिर उसका कोई प्रॉपर्टी का कागजात रख रहे हैं अपने पास मॉर्गेज के तौर पर, या फिर कुछ ना कुछ तो आप रखेंगे जो वो देना चाहेगा, कुछ ना कुछ आप रखेंगे। अगर नहीं रखेंगे, कुछ ना कुछ सबके पास नहीं होता है, आप सबके पास तो नहीं होता है कि घर का कागजात किसी का ज्वाइंट घर का कागजात है, मतलब ज्वाइंट फैमिली में है या फिर पैतृक संपत्ति है, तो सबके पास पेपर भी नहीं होता है, या फिर सभी के पास गोल्ड भी नहीं होता है। तो उस परिस्थिति में क्या होगा, उस परिस्थिति में है कि आप जब उसे ज़्यादा पैसा दे रहे हैं, जैसे कि लाख रुपया दे रहे हैं, दो लाख रुपया दे रहे हैं, पचास हज़ार दे रहे हैं, तो उससे ब्लैंक चेक ले लें, एक सादा चेक जिसमें रकम भरवा कर, सिग्नेचर करवा के, पैसे भरवा के, सिर्फ डेट ना लिखे और ले लें। जब पैसा नहीं देने बार, जब वो पैसा समय पे नहीं देगा, इंटरेस्ट समय पर नहीं देता है, चार पाँच महीना देख ले, उसके बाद चेक बाउंस करा के उस पर केस कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास लाइसेंस है और रिकवरी होगा, डबल पैसा रिकवरी होगा, इंटरेस्ट भी देगा, आपका हर्जा खर्चा भी देगा। हाँ, कोशिश करें कि अपनी तरफ से कोई गलती ना करे, किसी का शोषण ना करे, आप उस हिसाब से दे, जैसे व्यक्ति देखे उसी हिसाब से आप इंटरेस्ट लें, अच्छा व्यवहार बना के रखें, अच्छा इंटरेस्ट लें। मतलब ऐसा नहीं कि किसी का नाजायज़ फ़ायदा उठा लिए, बीस परसेंट ले रहे हैं, तीस परसेंट ले रहे हैं, चालीस परसेंट ले रहे हैं, ऐसा ना करें, हिसाब से दे, लॉन्ग टर्म तक काम करने के लिए दे, जैसे बैंक करती है उसी हिसाब से दे, ऐसा दे कि वो व्यक्ति ब्याज आपको आसानी से उपलब्ध करा दे, ब्याज आसानी से दे दे, आपको भी तकलीफ ना हो, उसको भी दिक्कत ना हो। क्योंकि आप चार पाँच लाख रुपया लगाएंगे तो निश्चित पचास साठ हज़ार रुपये महीने का आप कमा सकते हैं। चलिए, किसी को आप दस पे दे रहे हैं, किसी को पाँच पे दे रहे हैं, किसी पर तीन पे दे रहे हैं, किसी को दो पे दे रहे हैं, मतलब सबको सभी तरफ से जैसा व्यक्ति है, मतलब जो कम रकम ले रहा है, जो कम रकम ले रहा है, जैसे कि दस हज़ार पाँच हज़ार ले रहा है, तो उसको ज़्यादा इंटरेस्ट ले सकते हैं क्योंकि रकम कम है। लेकिन कोई ज़्यादा रकम ले रहा है, कोई पचास हज़ार लाख ले रहा है, तो उसको आप दस परसेंट पाँच परसेंट नहीं ले सकते, उसको तीन परसेंट पर दे रहे हैं, चार परसेंट पर दे रहे हैं, दो परसेंट पर दे रहे हैं। इस हिसाब से आप मैनेज कर ले, अपने हिसाब से देख ले। अब बताते हैं कि लाइसेंस कैसे ले। अब मैं बताने जा रहा हूँ कि लाइसेंस कैसे ले, लाइसेंस लेने का क्या प्रक्रिया है। तो लाइसेंस लेने के लिए पहले तो आपके पास डॉक्यूमेंट चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये दोनों तो कंपल्सरी आपके पास चाहिए ही चाहिए।
उसके बाद अगर आप आईटी रिटर्न करते हैं, मतलब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, ये बहुत बड़ी बात नहीं, ज़रूरी नहीं कि लाखों करोड़ों में जो कमाता है वो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करता है, आप भी कर सकते हैं। अगर नहीं कराए हैं तो किसी से भी करा सकते हैं, किसी से भी। अभी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल हर जगह होता है, किसी से भी करा सकते हैं। पाँच लाख तक छूट है, मतलब समझ रहे हैं, साल में अगर पाँच लाख तक आपका इनकम है, बिजनेस की बात नहीं करना, बिजनेस तो करोड़ों में हो सकता है, सिर्फ इनकम की बात कर रहा हूँ। अगर उतना आपका इनकम है तभी आपको टैक्स लगता है, नहीं तो आप रिटर्न फाइल करते भी हैं तो पाँच लाख तक का छूट है, उतना तक का कोई इनकम नहीं लगता है आपको। कोई भी कोई भी व्यक्ति जो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करता है, चाहे वो एडवोकेट हो, कोई सीए हो या कोई नॉर्मल व्यक्ति भी हो, नॉर्मल व्यक्ति भी है, अब हर जगह रिटर्न फाइल होता है तो लोग करते हैं। तो मात्र पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये के बीच आपसे लेगा और एक साल का रिटर्न फाइल करके आपको दे देगा। तो इसी प्रकार से अगर रिटर्न फाइल करते हैं तो दो साल का रिटर्न फाइल आपका लगेगा इसमें। तो रिटर्न फाइल करते हैं तो वो भी लगेगा, तो रिटर्न फाइल का पेपर लगेगा, ना भी लग सकता है, कहीं कहीं ना भी लगता है, पता कर लेंगे आप, हर जगह नहीं लगता है, सभी स्टेट का अलग अलग नियम है। तो आधार कार्ड पैन कार्ड तो लेकिन कंपल्सरी है, ये तो चाहिए ही चाहिए आपको, ये दोनों चाहिए। उसके बाद बैंक पासबुक, आप बैंक खाता से जो लेन देन करते हैं तो छः महीने का स्टेटमेंट देना है। अब स्टेटमेंट का मतलब ये नहीं है कि छः महीने का स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा लेन देन होना चाहिए, उससे कोई मतलब नहीं। आपका जीरो बैलेंस भी है, लेन देन ना भी हो रहा है, आप छः महीना का स्टेटमेंट इसमें लगाएंगे। इससे ये होता है, ये साबित करने के लिए होता है कि छः महीने पुराना आपका खाता है, ये दिखाने के लिए होता है कि छः महीने पुराना आपका खाता है। किसी भी बैंक में कोई भी खाता है तो उसका छः महीने का स्टेटमेंट आप देंगे, अपना खाता का पासबुक लगाएंगे। तो आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक चाहिए। आईटी रिटर्न लगेगा भी, नहीं भी लग सकता है। अब आप पूछेंगे कि अप्लाई कहाँ करें, ये डॉक्यूमेंट्स तो हो गया, अब अप्लाई कहाँ करें? तो अप्लाई आपको कहाँ करना है, अप्लाई करना है जिला के कोर्ट में। आपके ज़िले में जो न्यायालय है, कोर्ट है, वहाँ अप्लाई करना है, कोर्ट में अप्लाई करना है। तो वहाँ जब कोर्ट में अप्लाई करेंगे आप लाइसेंस के लिए, वो जिला भर के लिए लाइसेंस मिलेगा। समझ लीजिए कि आप डिस्ट्रिक्ट स्तर का लाइसेंस मिलेगा, जिला भर के लिए लाइसेंस मिलेगा। तो वहाँ आपको कोर्ट में अप्लाई करना है, तो वहाँ कोर्ट से आपको ऑर्डर कर दिया जाएगा। कोर्ट में जब अप्लाई करेंगे, सारा डॉक्यूमेंट्स ठीक ठाक आपका रहेगा, तो वहाँ से ऑर्डर कर दिया जाएगा। ज़्यादा उसमें तामझाम नहीं है, आराम से ऑर्डर कर दिया जाएगा। जब वहाँ से ऑर्डर हो जाता है तो प्रभारी अधिकारी और सहायक आयुक्त, इन दोनों का सिग्नेचर उस पर होता है। तो प्रभारी अधिकारी और सहायक आयुक्त जो है उस पर सिग्नेचर करते हैं और सर्टिफिकेट एक जारी कर देते हैं आपके नाम से, इंडिविजुअल आपके नाम से सर्टिफिकेट Sahukari Licence के लिए जारी कर देते हैं साल भर के लिए। और हर साल उसे रेन्यू कराना पड़ेगा आपको, मतलब रिन्यूअल कराना पड़ेगा। साल का तीन हज़ार रुपये उसका चार्ज है, हर साल तीन हज़ार रुपये आपको देना होगा इसको रिन्यूअल कराने के लिए। हर स्टेट का अलग अलग हो सकता है, ये मैं बता रहा हूँ। जैसे बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, बंगाल हो गया, झारखंड हो गया, इन सभी प्रदेशों में लगभग तीन हज़ार ही चार्ज है सालाना इसका रिन्यूअल कराने का। लेकिन बाकी स्टेट है तो वहाँ चार हज़ार पाँच हज़ार मैक्सिमम हो सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होता है, सबका इसी के आसपास होता है।
हाँ, जिस समय लाइसेंस आप ले रहे हैं, जिस समय लाइसेंस लेने जा रहे हैं, उस समय हो सकता है थोड़ा ज़्यादा आपको खर्चा हो, क्योंकि फॉर्मेट होता है, डॉक्यूमेंटेशन होता है, बहुत सारा काम होता है। जो एडवोकेट आपका काम करेंगे वो अपना फीस लेंगे, तो हो सकता है इसमें आपको पाँच से लेकर सात आठ हज़ार रुपये तक खर्च आ जाए स्टार्टिंग में लाइसेंस लेने के समय। जब उसे रिन्यूअल कराने जाएंगे आप, साल साल हर साल कराने जाएंगे, तो वही तीन से चार हज़ार रुपये लगेगा। मतलब तीन हज़ार शुल्क हो गया, एक हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा चार्ज जोड़ लीजिए। कोई कोई एडवोकेट या सीए को आप दे रहे हैं जिससे काम करा रहे हैं, तो वही आसपास में आपका होगा। मतलब मोटा मोटी ज़्यादा खर्चा नहीं है, इनकम के हिसाब से तो कुछ भी नहीं है। साल का चार पाँच हज़ार रुपये आराम से लगेगा आपको, और हर साल रिन्यूअल होता रहेगा। जब तक आप काम करना चाहे रिन्यूअल कराते जाएंगे उसको, और हर सर्टिफिकेट को आप रखते रहेंगे अपने पास एक एक कॉपी, और इससे पता चलेगा कि आप कितने पुराने, जितना पुराना होंगे उतना ज़्यादा आपका वैल्यू बढ़ेगा, उतना ज़्यादा आपका साख बढ़ेगा। हो सकता है इसके आधार पर किसी बैंक से आप कभी दस लाख बीस लाख पचास लाख लोन भी लेना चाहे, ज़्यादा पुराना आप हो जाएंगे, चार पाँच साल पुराना, तो इस सर्टिफिकेट के आधार पर लोन भी ले सकते हैं, फिर उधर से लोन लेकर फिर इधर फाइनेंस कर सकते हैं। बहुत सारी सुविधा है इसमें। ये हर जिला में लाइसेंस मिलता है, जिला स्तर का, जिला स्तर का हर जिला में लाइसेंस मिलता है, और अपने जिला में आप आराम से काम कर सकते हैं। जिला का मतलब समझ, पूरे जिला में आप काम कर सकते हैं। जैसे आप मान लीजिए लखनऊ का रहने वाले तो पूरा लखनऊ में काम कर सकते हैं, पटना के रहने वाले तो पूरा पटना में काम कर सकते हैं, कोलकाता के रहने वाले तो पूरा कोलकाता में काम कर सकते हैं। मतलब एक डिस्ट्रिक्ट में पूरा काम कर सकते हैं। ये डिस्ट्रिक्ट के लिए Sahukari Licence मिलता है, पूरे डिस्ट्रिक्ट में काम कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट के बाहर नहीं कर सकते। ये बता दूँ आपकी जानकारी के लिए। तो अब आप पूछेंगे कि हमको मिलना किससे, किससे कराएंगे ये काम। डायरेक्ट तो कोर्ट में आप जाएंगे नहीं, डायरेक्ट तो आप सहायक आयुक्त से मिलेंगे नहीं, डायरेक्ट आप प्रभारी अधिकारी से मिलेंगे नहीं, तो कहाँ जाए। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ज़्यादा माथापच्ची नहीं करना है आपको। बहुत लोग करते हैं कि खुद प्रयास करने लगते हैं, पैसा भी बहुत खर्च हो जाता है, काम अटक जाता है, सर्टिफिकेट नहीं जारी हो पाता है। आपको कुछ नहीं करना है। आपको करना क्या है कि अपने डिस्ट्रिक्ट के, अपने जिला के कोर्ट में जाए, कचहरी जो होता है वहाँ जाए और एडवोकेट को पकड़े। कोई पुराना एडवोकेट हो, पुराना का मतलब ऐसा नहीं कि सत्तर वर्ष अस्सी वर्ष पचास वर्ष, उसका पुराना नहीं कहा जाता है। पुराना एडवोकेट का मतलब जो चार पाँच साल से प्रैक्टिस में है, अच्छा जानकार है। अगर सिविल का एडवोकेट हो तो और अच्छा है। सिविल का एडवोकेट आप समझते हैं जो फैमिली मैटर देखते हैं या फिर ज़मीनी विवाद देखते हैं, तो इस तरह के एडवोकेट को पकड़े, वकील को पकड़े, उनसे बात करे, वो आपका सारा काम करा देगा। वो फॉर्मेट भरवाएगा और कोर्ट में आवेदन देगा, वहाँ से सर्टिफाइड करा लेगा, फिर वहाँ से निबंधन कार्यालय भेज के वहाँ से सहायक आयुक्त प्रभारी अधिकारी से सारा साइन कराना या सर्टिफिकेट जारी करवाना, उसका टेंशन रहेगा, वो सब आपको करवा देगा, करवा के आपको दे देगा। आप पूछेंगे इसमें कितना समय लगता है, तो ज़्यादा समय नहीं लगता है, मैक्सिमम भी लगेगा तो साठ दिन के अंदर में सारा काम होके आपको मिल जाएगा। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि किसी सीए को पकड़े। सीए जानते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट जिसको सीए को बोलते हैं, तो चार्टेड अकाउंटेंट जो है उसको पकड़ेंगे तो वो भी आपको सारा काम करा देगा, क्योंकि सारा नॉलेज उसके पास रहता है और सारा जानकारी रहता है। जैसे एडवोकेट काम करते हैं उसी तरह अकाउंट का काम सारा वो देखता है। ये दोनों लोग आपका काम करा सकते हैं, इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं है, सिर्फ आपको फीस देना है, जो शुल्क लगेगा वो देना है, वो आपको काम करा के सर्टिफिकेट ला के हाथ में दे देगा, तो उसमें ज़्यादा झंझट नहीं है।
ये करेंगे तो बहुत आसान होगा। खुद से करने का प्रयास नहीं करें, नहीं तो पता चलेगा आपको छः महीने साल भर लग भी जाएगा, सर्टिफिकेट भी जारी नहीं होगा, क्योंकि अधिकारी लोग को तो जानते ही है, इस ऑफिस जाओ उस ऑफिस जाओ, वहाँ जाओ वहाँ जाओ, करते करते आपका समय व्यतीत कर देगा, पैसा खर्च करा देगा और बिना घूस रिश्वत का काम भी नहीं करेगा। मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए तो मैं धन्यवाद देता रहता हूँ, फिर से दे रहा हूँ धन्यवाद आपको। लेकिन मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब जरूर कर लें। आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेते हैं, इससे आपको फ़ायदा क्या होता है कि इसी प्रकार से नई नई कानून से संबंधित वीडियो आपको मिलता रहेगा, नई नई जानकारी मिलता रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।